Yojana in Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आपके पास भी गैस सिलेंडर है तो आपके लिए बहुत ही अच्छी खुशखबरी है। और ख़ास करके अगर आप गैस सिलेंडर पर सब्सिडी लेते हैं तो सरकार ने सब्सिडी देने की जो तारीख है उसे आगे बढ़ा दिया है। और अब आपको इस तारीख तक गैस सिलेंडर पर तीन सौ रुपये की सब्सिडी मिलती रहेगी। लेकिन यह सब्सिडी कौन से गैस सिलेंडर धारकों को मिलेगी, वह आपके लिए जानना ज़रूरी है। जी हाँ, जो गैस सिलेंडर सब्सिडी देने की तारीख थी वह सरकार ने आगे बढ़ा दी है और अब आप इस तारीख तक तीन सौ रुपये जो गैस सिलेंडर सब्सिडी पर मिलता था उस छूट ले सकते हैं। लेकिन यह कौन से गैस सिलेंडर पर आपको मिलने वाला है और कौन से गैस सिलेंडर पर नहीं मिलने वाला है, हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो अगर आप के पास भी गैस सिलेंडर का कनेक्शन है तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और बताते हैं कि कब तक के लिए इस तारीख को बढ़ाया गया है। एक अप्रैल से नए फाइनेंशियल ईयर की शुरुआत होने वाली है। फाइनेंशियल ईयर के पहले दिन से ही कई नियम बदल जाएंगे, बदलाव होने वाले हैं। ऐसा ही एक नियम प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना से जुड़ा है। दरअसल उज्ज्वला योजना के लाभार्थियों को वित्त वर्ष 2024-25 के दौरान एलपीजी सिलेंडर पर तीन सौ रुपये की छूट मिलती रहेगी। सब्सिडी की ये छूट 31 मार्च 2024 तक थी, लेकिन हाल ही में सरकार ने इसे 31 मार्च 2025 तक बढ़ा दिया है। यह नए वित्त वर्ष के पहले दिन यानी 1 अप्रैल 2024 से ही लागू हो जाएगा। देखिए साथियों, 1 अप्रैल 2024 से ही यह नियम लागू होगा और पहले जो गैस सब्सिडी की आखिरी तारीख थी वह 31 मार्च 2024 थी, लेकिन अब इसे सरकार ने आगे बढ़ा दिया है और यह 31 मार्च 2025 कर दिया है। यानी कि अब आप 31 मार्च 2025 तक गैस सिलेंडर पर जो तीन सौ रुपये की सब्सिडी मिलती है वह ले सकते हैं और यह एक अप्रैल से लागू हो जाएगा। लाभार्थी वर्ग को एक साल में बारह रिफिल यानी कि बारह गैस सिलेंडर मिलते हैं। इसके तहत तीन सौ रुपये प्रति चौदह पॉइंट दो सौ किलोग्राम का सिलेंडर इसमें दिया जाता है। सब्सिडी सीधे पात्र लाभार्थियों के बैंक खाते में जमा की जाती है। इस तरह सामान्य ग्राहकों के मुकाबले उज्ज्वला लाभार्थियों को सिलेंडर तीन सौ रुपये सस्ता मिलता है। वित्त वर्ष 2024-25 के लिए सरकार का कुल खर्च बारह हज़ार करोड़ रुपये होगा। तो देखिए, यह जो गैस सिलेंडर सब्सिडी है तीन सौ रुपये, वह केवल उज्ज्वला।
लाभार्थियों को मिलने वाली है। यानी कि जिन लोगों के पास उज्ज्वला का गैस सिलेंडर है, केवल उन्हीं को यह तीन सौ रुपये की सब्सिडी इकतीस मार्च 2025 तक मिलती रहेगी। लेकिन इसके लिए आपको अपने गैस सिलेंडर का केवाईसी करवाना बहुत ज़रूरी है और यह जो पैसा है पात्र लाभार्थियों के खाते में डायरेक्ट पहुंचता है, सीधा उनके खाते में जाता है। तो जो उज्ज्वला योजना के लाभार्थी हैं उनके लिए बहुत ही अच्छी खुशखबरी है, क्योंकि अब केंद्र की मोदी सरकार ने जो गैस सिलेंडर सब्सिडी देने की तारीख थी वह एक साल के लिए और बढ़ा दी है। यानी कि अब आप एक साल तक और आगे तीन सौ रुपये की सब्सिडी उज्ज्वला गैस सिलेंडर पर ले सकते हैं। तो साथियों, अगर आपके पास भी उज्ज्वला का सिलेंडर है तो आप इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा।